क्यों अचानक भारत का चंद्रियान तीन फसा मुसीबतों के घेरे में भारत के साथ रश्या, अमेरिका और यूरोप स्पेस एजनसियों ने क्यों कि आपने ट्रेकिंग डिवाइस को अक्टिवेट और आखर क्यों चांद की तरफ जाने वाले गैलेक्टिक हाईवे पर सफर क करना इतना मुश्कित दोस्तों भारत से रवाना हुआ चंद्रियान 3 अंतरक्ष में कृतिमान वच रहा है असरो के विज्ञानिकों के मताबिक चंद्रियान अपने सफर में पूरी कुशलता के साथ सही पत पर आगे बढ़ रहा है लेकिन चंद्रियान 3 से जुड़ी ऐसी तो कौन सी मुसीबते हैं जिनकी जानकारी इसरो हमसे चिपा रहा है। और क्यों इसरो इस मिशन में आने वाली परिशानियों की डेटा को लीक नहीं होने दे रहा है। चंद्रियान तीन इस वक चालिस जार चार सो किलोमेटर की रफ़तार से अंतरिक्ष में दाहाड मारते हुए आगे बढ़ रहा है। शुरुआत में इसने धर्ती के खुल पांच चक्कर लगा है। जिसमें ये धर्ती के कुर्त्वाकरशन सीमा से दूर होता चला गया और एक अगस्त के दिन इसरों ने बड़ी ख़बर देते हुए बताया कि उन्होंने चंद्रियान तीन के इंजिन को फिर से फायर कर दिया है। जिसके साथ एसरों ने ट्रांस लियूनर इंजेक्शन की प्रक्रिया को सफलता पुर्बकन जाम दे दिया है। दरसल दोस्तों चंद्रियान मिशन की ये प्रकुरिया काफी ज्यादा मुश्किल थी क्योंकि अगर इसमें इंजिन को कम या ज्यादा समय के लिए फायर किया जाता तो प्रत्वी के गुर्तवा कर्शन सीमा इस पर हावी हो जाती और इसे अंत्रिक्षु में कहीं दूर फेक देती और अगर ये एक बार किसी गलत और्विट में चला जाए तो इसे सही करने में काफी समय और ताकत लग जाती इसके लिए चाहिए होता है इंधन ऐसे में अगर इंधन पूरा हो जाए तो हम चाहकर भी चंद्रियान को चान तक नहीं बेच पाते हैं लेकिन इस रो के वो दिमान वेग्यानिकों ने बड़ी ही कुशलता के साथ इस प्रक्रिया को अंजाम देकर चंद्रियान 3 को लूनर ट्रांसफर ट्रजक्ट्री यानि की LTT में भेज़ दिया है चान तक जाने वाले इस लंबे हाईवे पर चंद्रियान अगले कुश दिनों तक सफर करने व अब फ्रांस की स्पेस एजनसी भी अपनी नजरे गड़ाए बैठी है और बेंगलोरो के सरों की टेलिमेट्री ट्राकिंग एंड कमान नेटवर्क टीम के वग्यानिक भी 2400 घंटे चंद्रियान के साथ साथ पुरे अंतरक्ष में अपनी नजर गड़ाए बैठे हैं क्योंकि अब चांद के रास्ते में कुछ भयानक मुसीबते चंद्रियान तीन का इंतिजार करते हुए दिखाई दे रही हैं इसी वज़े से पूरी दुनिया के स्पेस एक्सपर्ट्स की धरकने बढ़ चुकी हैं साथियो नीचे बैठे बैठे हमें ये मिशन जितना आसान लग रहा है असल में ये तिन प्रते दिन जादा मुश्किल होता जा रहा है तो चलिए अब जानते हैं कि आखर ये कौन सी मुसीबते हैं जिसने इस रोके वज्यानिकों की मींद उड़ा कर रखती है और वो किस तरह से इन मुसीबतों का सामना करके चंद्रियान तीन को चा चंद्रियान तक पहुचा पाएंगे तो जैसा कि आप जानते हैं इस वक्त चंद्रियान तीन चान की 3,84,400 किलोमेटर की जर्नी पर है लेकिन ये डिस्टिंस तो चान की तरफ एक सीधी रेखा में है जबकि चंद्रियान तीन तो प्रतवी के अंडाकार चक्र लगाते चंद्रियान तीन के इस लंबे गलाटिक हाईवे के सफर की बड़ी चुनोती बन रहे हैं वहीं अंतरिक्ष के गूल यानि स्पेस डस्ट को जो कॉस्मिक डस्ट के नाम से भी जानी जाती है ये चंद्रियान तीन के लिए किसी बड़ी मुसीवत से कम नहीं क्योंकि अगर तकरा गई तो स्पेस्क्राफ्ट के बहुत सारे सेंसर्स खराब हो सकते हैं हलाके दोस्तों अब आप सोच रहे होंगे कि क्या इसरों ने इन सभी मुसीवतों के बारे में नहीं सोचा तो बता दे कि अंतरिक्ष को लेकर इसरों के वग्यानिकों के बास बेश्रक हम से जाद करके चंद्रियान 3 की लांच डेट मिशन रूट और रफ्तार उसी तरह से चुनी है कि इसका सामना यहां से वहां गूम रहे इन पदार्थों से ना हो साथी चंद्रियान 3 की बाड़ी भी इतने मजबूत मटरियल से बनाई गई है कि अगर इसकी ऐसी किसी चीज़ से टकर हो भी जाए तो इसे जादा नुकसान ना हो और स्पेस डस्ट से बचने के लिए इसके सभी उपकरन पूरी तरह से कवर्ड है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे जादा से जादा शेयर करें और ऐसे इंट्रस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें साथी बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपक को मिलती रहे धन्यवाद